नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। आज का यह वीडियो क्लास ट्वेल्व इकोनॉमिक्स के सेकेंड टर्म के Model Paper Set 5 का Part 2 है प्यारे बच्चों। और इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 से लेकर के 19 तक के सॉल्यूशन को देखेंगे। पार्ट 1 में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के 14 तक के सॉल्यूशन को देख लिया था। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, जहां आप लोग सेट 1 से लेकर के सेट 5 के पार्ट 1 तक के वीडियो को देख सकते हैं प्यारे बच्चों। तो अगर आपने नहीं देखा है तो जाइए देखिए सबसे पहले, उसके बाद आप लोग सेट 5 का पार्ट 2 को देखिएगा प्यारे बच्चों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के प्रश्नों को। 15 नंबर का क्वेश्चन है बच्चों, राष्ट्रीय आय के वर्तुल प्रवाह के दो क्षेत्रीय मॉडल की व्याख्या कीजिए। तो जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा था प्यारे बच्चों, दो क्षेत्रीय मॉडल में आपका उत्पादक क्षेत्र और उपभोक्ता क्षेत्र आता है। मतलब एक आता है परिवार क्षेत्र और एक आता है फर्म जो आपकी वस्तुओं का उत्पादन करता है। तो देखिए प्यारे बच्चों, राष्ट्रीय आय के दो क्षेत्रीय चक्रीय प्रवाह के अंतर्गत उत्पादक एवं उपभोक्ता क्षेत्र जो व्यक्तियों को शामिल किया जाता है, इसके अंतर्गत राष्ट्रीय आय, मजदूरी, लगान, ब्याज एवं लाभ के रूप में उत्पादक से उपभोक्ता के पास जाती है। पुनः वस्तु एवं सेवा के रूप में उपभोक्ता से उत्पादक के पास चली जाती है। इसे निम्न प्रकार से दिखा सकते हैं। तो देखिए प्यारे बच्चों, अब इसको हम लोग समझते हैं फिगर के माध्यम से। देखिएगा प्यारे बच्चों, यहाँ पे आपका एक है उत्पादक क्षेत्र। उत्पादक क्षेत्र क्या कर रहा है, उपभोक्ता को जो वस्तु को कंज्यूम कर रहा है क्या दे रहा है, मजदूरी दे रहा है, लगान दे रहा है, ब्याज दे रहा है और लाभ दे रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये है उपभोक्ता क्षेत्र। उपभोक्ता क्षेत्र यहाँ पे उत्पादक को क्या दे रहा है प्यारे बच्चों, उपभोक्ता क्या दे रहा है, वस्तु एवं सेवा दे रहा है। किसको दे रहा है, उत्पादक को। तो वस्तु एवं सेवा दे रहा है, कंपनी में जाके काम कर रहा है तो कंपनी को कोई भी प्रकार की वस्तु दे रहा है, उसी के बदले में क्या दे रहा है, वो सेवा के बदले मजदूरी दे रहा है, वस्तु के बदले उसका लगान दे रहा है। जैसे कोई भी कंपनी अगर खोल रहे तो उसको भूमि चाहिए, पूंजी चाहिए, और फिर पूंजी के बदले लगान दे रहा है, यहाँ पे पूंजी के बदले आपका ब्याज दे रहा है और वस्तुओं के बदले उसका लगान दे रहा है प्यारे बच्चों। क्लियर है आप लोग यहाँ पे? तो इतना लिखने के बाद आप लोग क्या कीजिएगा, इस फिगर को जरूर छापिएगा। इस फिगर को छापने का इतना छोटा क्वेश्चन में आपका 5 नंबर रहने का मतलब है आपका 3 नंबर वो लिखने का है प्यारे बच्चों, और 2 नंबर ये फिगर छापने का है, ठीक है ना। तो मैं इसको आगे पीछे कर देता हूँ, इसको आप लोग छाप लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए 16 नंबर का प्रश्न है, क्या राष्ट्रीय आय की गणना में निम्नलिखित मदों को शामिल किया जाता है? अगर किया जाता है तो कारण दीजिए, और नहीं किया जाता है उसके बारे में भी आपको यहाँ पे कारण देना है प्यारे बच्चों। पहला है वृद्धा पेंशन को। तो वृद्धा पेंशन को राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल किया जाता है कि नहीं किया जाता है वो बताना है। दूसरा है सरकारी कर्मचारियों को प्राप्त मुफ्त आवास का मूल्य प्यारे बच्चों। तो चलिए इसका आंसर को देखते हैं। राष्ट्रीय आय में पुरानी अंतिम वस्तुओं, मध्यवर्ती वस्तुओं, हस्तांतरण भुगतान, वित्तीय सौदे गैर कानूनी कार्य, अवकाश के समय दिए गए कार्यों एवं उपभोग व सेवाओं आदि के संबंधित लेन देन शामिल नहीं किए जाते हैं। तो यह किसको नहीं किया जाता है? मध्यवर्ती वस्तुओं, हस्तांतरण भुगतान, वित्तीय सौदे और गैर कानूनी। और हम लोगों ने देखा है प्यारे बच्चों, जो आपका पेंशन होता है, वृद्धा पेंशन होता है, क्या है उसे प्यारे बच्चों? हस्तांतरण भुगतान है, तो इसे हम लोग शामिल नहीं करेंगे। तो यही आपको मैंने लिख दिया है, इसको राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाता है, इसे हस्तांतरण भुगतान माना जाता है, इस वजह से इसे शामिल नहीं किया जाता है। दूसरा है प्यारे बच्चों, सरकारी कर्मचारियों को प्राप्त मुफ्त आवास, जी देखिए तो राष्ट्रीय आय में शामिल होता है क्योंकि यह सरकारी कर्मचारियों की मजदूरी आय का ही भाग होता है, इस वजह से सरकारी कर्मचारियों को प्राप्त मुफ्त आवास का मूल्य या रेंट या शामिल किया जाता है। क्लियर है प्यारे बच्चों? तो यहाँ पे मैंने दे दिया। उसके बाद देखिए फिर से सोलह नंबर का क्वेश्चन है, तो ये सोलह नंबर का क्वेश्चन समझिएगा प्यारे बच्चों कैसे आया है। सेट नंबर चार में एक क्वेश्चन था प्यारे बच्चों, राष्ट्रीय आय मापन की व्यय विधि का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे व्यय विधि है प्यारे बच्चों, मैंने क्वेश्चन को ध्यान से देखा नहीं और उत्पाद विधि से आपको मैंने बता दिया। तो मैं यहाँ पे आपको फिर से व्यय विधि से बता रहा हूँ, इसको आप लोग ध्यान से नोट डाउन कर लीजिएगा। और उत्पाद भी बता दिया मैंने, तो कोई बात नहीं, व्यय विधि और उत्पाद विधि दोनों ही विधियां पांच नंबर का आपका एग्जाम में आने की बहुत ही ज्यादा संभावना है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे राष्ट्रीय आय व्यय बिंदु पर भी मापी जा सकती है। इस विधि में हम पहले बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद मानते हैं, जो कि उपभोग एवं और निवेश हेतु अंतिम उत्पादों पर होने वाले व्यय है। इसका मतलब ये हुआ प्यारे बच्चों, इस विधि में हम लोग क्या करते हैं, बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद मतलब जीडीपी एट आपका मार्केट प्राइस पर हम लोग क्या कर जाते हैं, राष्ट्रीय आय को मानते हैं, जो कि क्या होता है, उपभोग और निवेश हेतु अंतिम वस्तुओं पर उत्पादन उत्पादों पर होने वाला वह है प्यारे बच्चों। जो वस्तुओं पर उत्पादन किया गया अंतिम वस्तु, यहाँ पे मध्यवर्ती वस्तुओं को आपको नहीं लेना है, अंतिम वस्तुओं को लेना है, जिसे आपका कैन कलम जो आप उपभोग के लिए रेडी हो जाता है उसी को क्या कहते हैं, अंतिम वस्तु कहते हैं प्यारे बच्चों। तो उसी के मूल्य को यहाँ पे शामिल किया जाता है। इसमें हम स्थिर पूंजी का उपभोग एवं शुद्ध अप्रत्यक्ष कर घटाकर और विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय जोड़ करके राष्ट्रीय आय प्राप्त करते हैं। इसमें क्या करते हैं प्यारे बच्चों, पूंजी पर स्थित उपभोग और शुद्ध अप्रत्यक्ष कर को घटा देते हैं और जो विदेशों से प्राप्त होते हैं शुद्ध साधन आय उसे क्या करते हैं, राष्ट्रीय आय में जोड़ देते हैं। और इसमें देखिए आगे उपभोग, उपभोग पर अंतिम व्यय का वर्गीकरण देखिए किस प्रकार से वर्गीकरण किया गया, परिवार उपभोग व्यय, सामान्य और सरकार उपभोग व्यय में किया जाता है। दो प्रकार से यहाँ पे उपभोग को वर्गीकृत किया गया है प्यारे बच्चों, जो अंतिम वस्तुओं का उपभोग करते हैं जो परिवार एक करता है और सामान्य सरकार उपभोग करता है, ठीक है ना, सरकारी क्षेत्र भी उपभोग करता है। उसके बाद देखिए निवेश व्यय को भी दो वर्गों में बांटा गया है, पहला आर्थिक क्षेत्र के अंतर्गत निवेश और दूसरा आर्थिक क्षेत्र के बाहर निवेश, और तीसरा है देखिए प्यारे बच्चों, और यहाँ पे तीसरा नहीं होगा, सी नहीं होगा, ठीक ना। इस विधि में निम्नलिखित चरण होते हैं, जो विधि को हम लोग गणना करते हैं वही विधि से इसके निम्नलिखित चरण होते हैं। देखिए अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों के अंतिम उत्पादों पर होने वाले निम्नलिखित व्यय के अनुमान लगाए जाते हैं। निजी वस्तु अंतिम वस्तुओं पर उपभोग पर जितने व्यय किए, सरकारी अंतिम उपभोग व्यय पर जितने व्यय किए हम लोगों ने, सकल घरेलू पूंजी का निर्माण, शुद्ध निर्यात, इस सभी को यहाँ पे क्या किया जाता है प्यारे बच्चों, जोड़ा जाता है, ठीक है ना, शामिल किया जाता है। देखिए उपरोक्त सभी क्षेत्रों में अंतिम वस्तुओं उत्पादों पर होने वाले व्यय को जोड़ने से हमें बाजार कीमत पर क्या होता है, सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी एट मार्केट प्राइस यहाँ पे हमें ज्ञात होता है, मिलता है प्यारे बच्चों। और इसी को क्या कहते हैं, वही विधि से हम लोग राष्ट्रीय आय की गणना कर जाते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद में स्थिर पूंजी का उपभोग और अप्रत्यक्ष कर को घटा करके आर्थिक सहायता जोड़ करके साधन लागत पर शुद्ध घरेलू उत्पाद निकाला जाता है, ठीक है ना। शुद्ध, पहले वहां तो जीडीपी मार्केट प्राइस पर निकल गया, लेकिन शुद्ध निकालने के लिए क्या करते हैं, अप्रत्यक्ष कर को घटा देते हैं प्यारे बच्चों, स्थिर पूंजी और अप्रत्यक्ष कर को घटा देते हैं, ठीक है ना, तब आपका शुद्ध निकलेगा। देखिए यहाँ पे फॉर्मूला है प्यारे बच्चों, साधन लागत पर शुद्ध घरेलू उत्पाद बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद माइनस स्थिर पूंजी उपभोग माइनस अप्रत्यक्ष कर प्लस आर्थिक सहायता, ये आपका फॉर्मूला है, इसे आप लोग जरूर लिखिएगा, ठीक है ना। उसके बाद देखिए साधन लागत पर शुद्ध घरेलू उत्पाद में विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय जोड़ने पर साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद ज्ञात होता है। वही यहाँ पे साधन लागत पर राष्ट्रीय उत्पाद बराबर क्या है, साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय शुद्ध घरेलू उत्पाद प्लस विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन यह है, यही फॉर्मूला है, थोड़ा मॉडिफाई करके लिख दिया गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे और कुछ ज्यादा नहीं है। तो देखिए यहाँ पे कौन कौन सी सावधानियां हमें रखनी है वही विधि से अगर हम लोग राष्ट्रीय आय की गणना करते हैं, तो ये पूछा नहीं फिर भी पांच नंबर का पूछते हैं, तो इसे भी आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है ना। तो देखिए मध्यवर्ती वस्तुओं मध्यवर्ती वस्तु मध्यवर्ती उत्पाद में होने वाले व्यय को शामिल ना करें ताकि व्यय में दोहरी गणना से बचे, केवल अंतिम उत्पाद पर होने वाले व्यय को शामिल करें। इसका कहने का मतलब ये हुआ प्यारे बच्चों, जिसे कोई कलम है प्यारे बच्चों, कोई कलम का उत्पादन करते हैं तो कलम का उत्पादन डायरेक्ट कलम का उत्पादन तो नहीं हो जाता है, उसके अंदर स्याही चाहिए, लीड चाहिए, चाहिए कि नहीं चाहिए। तो ये लीड का उत्पादन के, तो वहां पर एक बार लीड को हम लोग गिन लेंगे और लीड का यहाँ पे दाम कितना मान लेते हैं, पांच रुपए है। कितना है, पांच रुपए है प्यारे बच्चों ये लीड का। और ये खोलिया जो है कलम का प्यारे बच्चों, खोलिया, वो खोलिया है तीन रुपए प्यारे बच्चों। तो पहले हम लोग राष्ट्रीय में पांच रुपए को शामिल कर लेंगे, फिर कलम का दाम कितना हो गया प्यारे बच्चों, पांच और तीन आठ, फिर से आठ रुपए को शामिल करेंगे। इस प्रकार से कितने बार शामिल हो गया, एक बार पांच हो गया, एक बार आठ, तेरह रुपया शामिल हो गया। लेकिन एक्चुअल में ये कितना है प्यारे बच्चों, आठ ही रुपया है ना। तो मध्यवर्ती वस्तुओं को हम लोग शामिल नहीं करेंगे, जो स्याही है उसको हम लोग शामिल, स्याही के दाम को शामिल नहीं करेंगे। कई प्रकार के मध्यवर्ती वस्तु हो जाते हैं, सिर्फ स्याही ही नहीं, ठीक है ना, तो उस मध्यवर्ती वस्तुओं को शामिल नहीं करेंगे। देखिए, उपहार, दान कर, छात्रवृत्ति आदि के रूप में होने वाले वही अंतिम उत्पाद पर होने वाले वही नहीं है, ये हस्तांतरित व्यय है जिन्हें राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाएगा। अगर आपने देखा होगा पहले क्वेश्चन नंबर, इससे पहले वाले सोलह नंबर के क्वेश्चन सेट फाइव का, वहां पे हम लोगों ने पढ़ा था हस्तांतरित व्यय को राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं करना करते हैं, ठीक है ना। देखिए, पुरानी वस्तुओं के खरीदने पर होने वाला व्यय शामिल नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब ये वस्तुएं पहली बार खरीदी गई हो तब इन वस्तुओं को शामिल किया जा चुका है, ठीक है ना। तो पहली बार एक बार खरीद लेते, कोई टीवी आप खरीद लिए तो उसको तो अंतिम वस्तु में हम लोग पहले एक बार शामिल कर लिए, फिर बेचेंगे तो फिर अगर शामिल करेंगे तो दो बार हो जाएगा, इस, इस, इस वजह से शामिल नहीं करना है, ठीक है। तो ये सावधानियां आपको रखना है प्यारे बच्चों। देखिए, उसके बाद सेट फाइव का हम लोग आ जाते हैं। सेट फाइव का आपका प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर सत्रह है, ठीक है ना। तो देखिए, केंद्रीय बैंक के किन्हीं दो कार्यों का वर्णन कीजिए। तो भारत का केंद्रीय बैंक कौन है प्यारे बच्चों? RBI, reserve bank of India. इसकी स्थापना कब हुआ था? एक अप्रैल 1935 में। कब हुआ था? 1935 में इसकी स्थापना हुआ था प्यारे बच्चों। और इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। कब हुआ था? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था। तो दो नंबर में ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इससे आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे कार्य पूछा जा रहा है। तो देखिए प्यारे बच्चों, दो कार्य यहाँ पे मैंने बता दिया है। नोट जारी करना, पहला क्या कार्य है प्यारे बच्चों? नोट जारी करना। अब कोई दूसरा बैंक नोट जारी कर सकता है क्या? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा ही नोट जारी किया जाता है, ठीक है ना। देखिए, वर्तमान समय में संसार के प्रत्येक देश नोट जारी करने का एक अधिकार केवल केंद्रीय बैंक को ही प्राप्त होता है, यानी कि प्रत्येक देश के केंद्रीय बैंक को ही प्राप्त होता है, हर कोई जारी नहीं कर सकता है, ठीक है ना। और केंद्रीय बैंक द्वारा जारी किए गए नोट सारे देश में असीमित विधि ग्राह्य के रूप में घोषित किए जाते हैं। उसके बाद देखिए दूसरा कार्य, सरकार का बैंकर के रूप में, यहाँ पे डैश दे लीजिएगा, सरकार का बैंकर डैश, ठीक ना। तो देखिए, केंद्रीय बैंक सभी बैंकों को में सरकार के बैंकर, एजेंट एवं वित्तीय परामर्शदाता के रूप में कार्य करते हैं। सरकारी बैंकर, बैंकर के रूप में यह सरकारी विभागों के खाता रखता है तथा सरकारी कोषों की व्यवस्था करता है। यह सरकार के लिए उसी प्रकार का कार्य करता है जिस प्रकार से व्यापारिक बैंक अपने ग्राहकों के लिए यानी कि जनता के लिए, हम लोगों के लिए कार्य करता है, ठीक है ना। आवश्यकता पड़ने पर सरकार को बिना ब्याज ऋण दिया जाता है तथा केंद्रीय बैंक सरकारी कोष पर भी हस्तांतरण करता है। यह सरकार की प्रतिभूतियों, ट्रेजरी बिलों आदि का भी क्रय विक्रय करता है। देश का सर्वोच्च बैंक होने के नाते यह सरकार की आर्थिक, वित्तीय एवं मंदी यहाँ पे क्या है, आदि होगा, ठीक ना, मोदी नहीं आदि होगा, आदि विषयों पर भी समय समय पर सलाह देते हैं, ठीक है ना। तो ये क्या है, सरकार का बैंकर के रूप में कार्य करता है। जब सरकार को पैसा घट जाता है प्यारे बच्चों, तो ये बिना ऋण, बिना ब्याज के उसको ऋण देते हैं, मतलब कर्ज देते हैं, और सरकार की सहायता भी करता है कि मार्केट कब डाउन होने वाला है, क्या करना चाहिए और ये अपने देश की इकोनॉमी को बचाने के लिए वो सारा यह क्या करता है, परामर्श देता है, मतलब सजेशन देता है, ठीक है। समझ में आ गया होगा, दो कार्य मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। उसके बाद देखिए अठारह नंबर का प्रश्न, मांग जमा और अवधि जमा में अंतर स्पष्ट कीजिए। मांग जमा मुद्रा के का रूप क्यों कहा जाता है, है यहाँ पे आपको उसके बारे में लिखना है। तो पहले हम लोगों में इसके बारे में अंतर देख लेते हैं। तो देखिए प्यारे बच्चों, मांग जमा, मांग जमा खाते मुनाफे के मुकाबले अधिक तरलता और आसानी से पहुंच प्रदान करता है, लेकिन कम ब्याज दरों पर भुगतान करते हैं और वे खाते को संभाल संभालने के लिए विभिन्न फीस भी शामिल कर सकते हैं। जमाकर्ता किसी भी समय किसी दंड या पूर्व नोटिस के बिना एक मांग जमा खाते में किसी भी या किसी सभी निधियों को वापस ले सकता है। एक जमाकर्ता को किसी भी समय धनराशि का उपयोग करना पड़ सकता है जो अपने नियमित नियमित खर्चों को संभालने के लिए पर्याप्त व्यक्तिगत तरलता वाले जमाकर्ता के एक मांग जमा खाता में रखा जाना चाहिए। मांग जमा खातों में उदाहरण में नियमित चेकिंग अकाउंट्स, बचत खाते, मनी मार्केट अकाउंट्स शामिल होते हैं। तो क्या क्या शामिल होते हैं यहाँ पे मैंने बता दिया, और क्या होता है मांग जमा वो भी बता दिया, ठीक है ना। उसके बाद देखिए अब अवधि की जमा के बारे में देखते हैं। जिस समय जमा के रूप में भी जाना जाता है, जिसे समय जमा के रूप में भी जाना जाता है, कुछ महीनों से लेकर के कई सालों की अवधि तक पूर्व निर्धारित अवधि के लिए किए गए निवेश जमा है। मतलब प्यारे बच्चों, आप लोगों ने देखा होगा फिक्स्ड कर दिए, डिपॉजिट कर दिए, फिक्स डिपॉजिट कर दिए, वही यहाँ पे अवधिक जमा खाता है, ठीक ना, जमा है। जैसे नहीं कहते दस साल में इतना हो जाएगा, डबल हो जाएगा, सहारा में सारे लोगों ने जमा किया, डूब गया, और भी होता है, तो उसी को अवधि जमा, फिक्स डिपॉजिट को क्या कहा जाता है, अवधिक जमा है, उसी को समझ लीजिए, ठीक ना। तो देखिए जमाकर्ता को निर्धारित समय अवधि के में सावधि जमा पर ब्याज की पूर्व निर्धारित दर प्राप्त होती है। मतलब आप जमा करते हैं उसी समय आपकी ब्याज निर्धारित कर दिया जाता है कि पांच परसेंट हम आपको सालाना देंगे, और इसी तरह से आपका दस या बीस साल में आपका डबल हो जाएगा पैसा, ठीक है ना। जमा कर दिया जाता है ताकि एक निर्दिष्ट समय कोई बेटी की शादी के समय निकालता है तो कोई और समय वह निकालता है, कोई पूंजी करता है, ठीक ना। तो जो दस साल पांच साल जमा के लिए किया जाता है वही है आपका अवधिक जमा, ठीक है ना। देखिए उसके बाद है सावधि जमा खाते प्राथमिक बचत खातों से अधिक ब्याज दरें देता है, इसलिए ब्याज अधिक देता है प्यारे बच्चों। मान के चलिए पहले हम लोगों ने पढ़ा वो चालू खाता था, ठीक ना, मतलब उस पर हम लोग कभी भी निकाल सकते हैं और कभी भी जमा कर सकते हैं। और इसको क्या होता है प्यारे बच्चों, आप एक निश्चित समय के बाद ही निकाल सकते हैं, पहले निकालना चाहेंगे तो आपको ब्याज नहीं मिलेगा, कम ब्याज मिलेगा या तो ब्याज नहीं मिलेगा, ठीक है ना। तो यही आपका अवधि फिक्स डिपोजिट है प्यारे बच्चों, इसमें आपको ज्यादा ब्याज मिलता है क्योंकि कंपनी निश्चित समय के लिए सो जाता है, अरे अभी निकालने थोड़ा नहीं आएगा। और उसके लिए क्या होता है प्यारे बच्चों, जो आपके चालू जमा खाता है बैंक में पैसा रखना पड़ता है, कब आप आ जाए पता नहीं है, और ये आप निश्चित जितना दिन के लिए जमा करते हैं उतने दिन के बाद ही आपको पैसा की जरूरत पड़ेगी, उतने दिन बाद ही आप निकाल सकते हैं। पहले निकाल सकते हैं लेकिन आपको उसमें इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, ब्याज नहीं मिलेगा, मिलेगा फिर भी बहुत ही कम मिलेगा, ठीक है ना। तो वही मैंने यहाँ पे लिख दिया प्यारे बच्चों, ज्यादा हार्ड नहीं है, इसे आप लोग पढ़ लीजिएगा, वही यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा लिखा हुआ है, ठीक है ना।
देखिए, वाणिज्य बैंक एक अर्थव्यवस्था में मुद्रा पूर्ति का महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं। ये मांग जमाओं के रूप में मुद्रा आपूर्ति का योगदान देते हैं। वाणिज्य बैंकों की मांग जमाएँ उनके नगद कोषों से कई गुना अधिक होती है। यदि मान लीजिए कि नगद कोष एक हजार रुपया है, यदि मांग जमाएँ चेक द्वारा निकाली ज, वाली जमाएँ मान लीजिए दस हजार रुपये है, तो इसका अर्थ यह है कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा की पूर्ति वाणिज्य बैंकों के नगद जमा की तुलना में दस गुना वृद्धि हो गया। इसलिए मांग जमा को मुद्रा का रूप भी कहा जाता है। तो हम लोगों ने देखा था प्यारे बच्चों साख निर्माण किसे करते हैं, उसी से यहाँ पे रिलेटेड है प्यारे बच्चों। उसके बाद देखिए सत्रह नंबर का, उन्नीस नंबर का आपका क्वेश्चन है, मितव्ययिता का विरोधाभास की व्याख्या कीजिए। तो देखिए प्यारे बच्चों, मितव्ययिता के विरोधाभास से अभिप्राय यह है कि यदि अर्थव्यवस्था के सभी लोग अपनी आय से बचत के, अपनी आय के बचत के अनुपात को बढ़ा दे, यहाँ आप नहीं होगा, अपनी आय के बचत के अनुपात को बढ़ा दे तो अर्थव्यवस्था में बचत के कुल मूल्य में वृद्धि नहीं होगा। इसका कारण यह है कि सीमांत बचत प्रवृत्ति के बढ़ने से सीमांत उपभोग प्रवृत्ति कम हो जाती है और निवेश गुणक भी कम हो जाता है। फलस्वरूप आय में वृद्धि की दर भी कम हो जाती है। इस प्रकार बचत बढ़ाने से कुल बचत बढ़ाना आवश्यक नहीं है। नीचे गए चित्र में स्पष्ट है। देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ तक इसका मतलब ये हुआ किसी भी अर्थव्यवस्था में अगर सभी लोग क्या करते हैं, अपनी आय के बचत को बढ़ा देंगे, अपनी आय को बचत को बढ़ा देंगे प्यारे बच्चों, तो उससे क्या होगी, अर्थव्यवस्था में कुल मूल्य में वृद्धि नहीं होगी। इसका कारण यह है प्यारे बच्चों, अगर सभी लोग बचत करने लगेंगे, बचत कहाँ से करेंगे, अपने आय में कटौती करके बचत करेंगे, और बचत ज्यादा करेंगे तो मांग कम होगा, उपभोग कम होगा, मतलब मांग कम होगा, मांग कम होगा तो बाजार में फिर से क्या होगा, पैसों का फ्लो नहीं होगा, पैसे का फ्लो नहीं होगा, माल बिक्री नहीं होगा, तो माल का उत्पादन नहीं होगा प्यारे बच्चों। इसी प्रकार से क्या होगा, फिर से बचत आपका कुल बचत में वृद्धि नहीं होगा। तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए आप लोग यहाँ पे चित्र से आप लोग देख सकते हैं प्यारे बच्चों, देखिए यहाँ पे चित्र और इसका चित्र का मतलब मैंने नीचे यहाँ पे आपको बता दिया है। तो देखिए, देखिए जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं, सीमांत उपभोग परिवर्ती के कम एस एस, यहाँ से देखिए एस एस था प्यारे बच्चों, एस एस से S S S one S one पर खिसक गया, फलस्वरूप राष्ट्रीय आय घटकर भी वो वाई वन हो गया, यहाँ पे ओ वाई एस नहीं, ओ वाई वन से वाई टू हो गया। देखिए जब वो एस एस से खिसक करके क्या हो गया प्यारे बच्चों, एस वन एस वन हो गया, तो यहाँ पे देख सकते हैं वो वाई वन से खिसक करके क्या हो गया, ओ वाई टू हो गया प्यारे बच्चों। वही यहाँ पे लिखा हो जाती है, जिससे बचत फिर से कम हो जाती हो जाएगी। इस प्रकार से बचत में वृद्धि नहीं हो सकी। मितव्ययिता से हम आय बढ़ाना चाहते थे, परंतु विरोधाभास है कि इससे आय बढ़ने की बजाय कम हो जाती है। कैसे कम हो गया, मैंने आपको बताया कि अगर सभी लोग बचत करने लगेंगे तो बाजार में पैसा का फ्लो नहीं होगा। सभी लोग बचत करेंगे मतलब अपने आय में कटौती करेंगे। बचत किस प्रकार से होगा, हम कुछ कम खाएँगे, कम पिएंगे, कम उपभोग करेंगे, तभी तो बचत होगा ना। और कम बचत होगा तो किसी वस्तु का हम लोग क्या करेंगे, मांग भी कम करेंगे। मांग कम करेंगे तो क्या होगा प्यारे बच्चों, जो मांग ही नहीं हो तो व्यापारी लोग बनाएंगे क्यों, उत्पादक क्षेत्र उसे बनाएंगे क्यों, और उसे कम बनाएंगे तो हम ही, हम, हम लोग, हम लोग भी तो कुछ बनाते हैं ना, हम लोग ही वहां काम करते हैं। अभी दो क्षेत्रीय मॉडल में हम लोगों ने पढ़ा था, हम लोग काम करते हैं तो हमारे क्या हो जाएगा, आय भी कम हो जाएगा, और फिर से हम लोग क्या करेंगे, बचत कम करना है, बचत हम लोगों का जैसे ऑटोमेटिक अपने आप ढेर कम हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से बचत कम हो जाएगा तो हमको लग रहा है कि हम बचत ज्यादा कर लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला है। पैसा का फ्लो होगा मार्केट में, आपकी इकोनॉमी बढ़ेगी, तभी आप बचत कर सकते ज्यादा, ठीक है ना। इस प्रकार से बचत नहीं कर सकते। तो ये यहाँ पे विरोधाभास है प्यारे बच्चों, उसी को मैंने आपको बताया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका सेट फाइव पूरा हो चुका है और कल से हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, डेली लाइफ प्रैक्टिस करेंगे प्यारे बच्चों टर्म वन का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, ठीक है ना। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।